हाय फ्रेंड्स, आज हम देखने वाले हैं Vikas Lifecare लिमिटेड के बारे में। देखिए, कल इस कंपनी के बारे में कुछ नोटिस आया है, उस नोटिस को अभी देखेंगे, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं कुछ कंपनी के बारे में। और यदि आपने अभी तक चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि ऐसी ही वीडियो आपको हमेशा मिलती रहें। तो देखिए, पहले देखेंगे कंपनी का मार्केट कैप। एक छोटी कंपनी है, छः सौ इकहत्तर करोड़ की small cap company. Current price चल रहा है पाँच रुपये का और हाई था इसका आठ रुपये पंद्रह पैसे और लो है तीन रुपये दस पैसे का। स्टॉक पी चल रहा है बाईस पॉइंट चार पर, बहुत सस्ते में मिल रहा है। बुक वैल्यू है वन पॉइंट एट टू की और इक्कीस परसेंट का आर ओ ई है, तो बहुत अच्छी बात है। और सबसे बड़ी बात है, कंपनी जो है डेप्ट फ्री है हमारी और एक गुड क्वार्टर का उसका हम एक्सेप्ट कर सकते हैं। देखिए, डेप्ट फ्री है और पिछले पाँच सालों का जो सी ए जी आर रहा है इसका दो सौ बत्तीस परसेंट का। और इसके कुछ कौन देख लेते हैं और कौन क्या है ये भी इसमें भी आपको बताऊंगा मैं। देखिए, प्रमोटर्स होल्डिंग जो है one point six nine percent घटकर तेरह पॉइंट थ्री परसेंट रह गई है। तो इसका कारण ये था कि कंपनी पहले कर्जे में थी, अब कंपनी ने अपना कुछ स्टेक बेचकर कर्जा निपटाया है, अब ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी हो गई है। देखिए, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में भी सबसे बड़ी चीज़ आपको यहाँ तो दिख रही होगी ये तेरह पॉइंट थ्री वन परसेंट की एफ ये प्रमोटर होल्डिंग, और इसके साथ आप देखेंगे तो अगर नीचे नज़र डालें यहाँ पर एफ I I वाले में, तो इसमें देखिएगा आप बारह पॉइंट इक्कीस परसेंट की एफ I I की होल्डिंग है, जो पिछले क्वार्टर में मार्च क्वार्टर में मतलब जीरो पॉइंट जीरो थ्री की थी। तो यहाँ कम ये जो एफ I I है कितना इन्होंने स्टेक यहाँ पर बढ़ाया है देखिए। और कंपनी के जो पब्लिक के पास होल्डिंग थी वो थी eighty five point one six percent, अब रह गई है seventy four point four seven percent. तो एक अच्छी बात है कि इसमें एफ I I भी एंटर कर चुके हैं और बहुत अच्छी क्वांटिटी के साथ एंटर कर रहे हैं। अब चल देते हैं सीधे उस नोटिस पर जो नोटिस कल आया है इसमें। देखिए, कंपनी के जो है कल की डेट में दो नोटिस आए, दस अक्टूबर को आप देख सकते हैं। और इन दो में एक था मीडिया रिलीज और जो हमारे काम का है वो ये है, देखिए thirty percent stake in retail chain store Ardhsainik. तो इसको देखते हैं। देखिए, ये रहा वो नोटिस। कंपनी का नाम है Vikas Lifecare लिमिटेड और दस अक्टूबर को ये रिलीज हुआ है, यानी कि कल की डेट में ही ये रिलीज हुआ है। और सब्जेक्ट देखेंगे, कंपनी ने जो है ये थर्टी परसेंट स्टेक लिया है किसमें, retail chain store Ardhsainik canteens. जो अर्धसैनिक कैंटीन होती हैं उनमें cash consider of I N R डेढ़ सौ मिलियन, यानी कि डेढ़ सौ मिलियन रुपीज़ में इन्होंने ये स्टेक खरीदा है थर्टी परसेंट। आप पूरा इसको देख सकते हैं। देखिए, और ये लिया है आपका, ये एक्विजिशन जो है देखिए आपका ये होने वाला है 28 मार्च 2023 तक, जिसमें कि 30% शेयर एक्वायर किए जाएंगे। इनका नंबर होगा जो ये 30% है ये 30,000 शेयर होंगे। ये आप देख सकते हैं 30,000 शेयर कंपनी लेगी Vikas Lifecare इसमें, जो कि 30% स्टेक होगा। तो दोस्तों ये कंपनी जो है खैर मुझे तो अच्छी लगती है, मैं इन्वेस्टेड भी इसमें हूँ पहले से। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं और ये वीडियो सिर्फ एक नॉलेज पर्पज़ के लिए था। आपको यदि इन्वेस्ट करना है तो अपनी रिसर्च ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।